प्रश्न एक, निम्नलिखित त्रिपद व्यंजकों का गुणनखंड ज्ञात करें। प्रश्न एक, तो प्रश्न एक का एल सौ पी स्क्वायर माइनस सौ पी क्यू प्लस पच्चीस क्यू स्क्वायर। तो सौ पी स्क्वायर माइनस सौ पी क्यू प्लस पच्चीस क्यू स्क्वायर। तो पच्चीस के पहाड़ा में सब आता है, पच्चीस चौक सौ, पच्चीस चौक सौ और पच्चीस गुना एक पच्चीस, तो पच्चीस कॉमन ले लेंगे तो हो जाएगा पच्चीस चौक सौ यानी चार पी स्क्वायर यहाँ पे माइनस पच्चीस चौक सौ चार P Q plus Q square. तो इस तरह इसको लिख लेंगे। उसके बाद पच्चीस कॉमन ले लेंगे तो इस तरह हो जाएगा यहाँ पे चार पी स्क्वायर माइनस, क्योंकि पच्चीस चौक सौ होता है तो चार यहाँ पे लिखेंगे, चार पी स्क्वायर माइनस चार P Q plus Q square. अब यहाँ पे बड़ा कोष्टक लगाएंगे क्योंकि चार पी स्क्वायर को हम लिख सकते हैं टू पी का होल स्क्वायर, क्योंकि दो का वर्ग चार होता है और पी का वर्ग पी स्क्वायर, ठीक है। पी स्क्वायर को हम इस तरह लिख सकते हैं टू पी का होल स्क्वायर यानी टू पी टू पी पे वर्ग हो जाएगा, माइनस चार पी क्यू को हम लिख सकते हैं दो गुना two into two P into Q यानी A square minus two A B. देखिए two A B, two into A into B, तो यहाँ पे गुना में है तीनों, तो इस तरह लिख लेंगे two into A into B यानी two into two P into Q, ठीक है। तो इसको दशमलव नहीं समझना है, ये तीनों गुना में है। अब क्यू स्क्वायर को हम लिख लेंगे क्यू स्क्वायर, ठीक है। तो A square minus two A B plus B square के सूत्र पे ये आ गया है। तो A square minus two A B plus B square बराबर क्या होता है, तो लिखेंगे पच्चीस, फिर A square minus two A B plus B square बराबर ए माइनस बी यानी ए के जगह पे टू पी है और बी के जगह पे क्यू है, यानी ए माइनस बी का होल स्क्वायर, तो टू पी माइनस क्यू का होल स्क्वायर। तो इसका उत्तर हो जाएगा पच्चीस टू पी माइनस क्यू का होल स्क्वायर है, यानी यानी इसको दो बार गुना कर देंगे तो दो पी माइनस क्यू इंटू दो पी माइनस क्यू, क्यों क्योंकि यहाँ पे होल स्क्वायर यानी दो बार गुना कर देंगे तो इसका गुणनखंड हो गया पच्चीस गुना दो पी माइनस क्यू गुना दो पी माइनस क्यू क्यू। तो इस तरह इसका गुणनखंड करेंगे। तो इसमें ये सूत्र लगेगा ए माइनस बी का होल स्क्वायर बराबर A square minus two A B plus B square, और ए प्लस बी का होल स्क्वायर बराबर होता है A square plus two A B plus B square. ठीक है, तो ये दोनों सूत्र अभी हम प्रयोग करेंगे। तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर, अभी ये सूत्र इस इस प्रश्न में प्रयोग किए हैं, A square minus two A B plus B square, ठीक है, जिसका होता है ए माइनस बी का होल स्क्वायर। एम, तो एम में है एक्स स्क्वायर बटा ए स्क्वायर प्लस दो प्लस ए स्क्वायर बटा एक्स स्क्वायर। तो इसको हम लिख लेंगे एक्स बटा ए का होल स्क्वायर, क्योंकि दोनों पे वर्ग है तो एक्स बटा ए का यानी एक्स बटा ए दोनों पे वर्ग इस तरह से दे देंगे क्योंकि दोनों पे वर्ग है, प्लस टू इंटू ए, ए में है एक्स बटा ए इंटू बी में है ए बटा एक्स, तो A square plus two A B plus B square, B square में ए बटा एक्स का होल स्क्वायर, तो A square plus two A B plus B square. तो A square plus two A B plus B square बराबर क्या होता है, तो इसमें देखिए ये सूत्र लगेगा ए प्लस बी का होल स्क्वायर बराबर A square plus two A B plus B square. तो इसको लिख लेंगे ए प्लस बी यानी ए के जगह पे एक्स बटा ए है प्लस बी के जगह पे है ए बटा एक्स, ए बटा एक्स का होल स्क्वायर। ठीक है, तो ए प्लस बी यानी एक्स बटा ए प्लस ए बटा एक्स का होल स्क्वायर, तो ये होल स्क्वायर है यानी दो बार गुना होगा, एक्स बटा ए प्लस ए बटा एक्स गुना एक्स बटा ए प्लस ए बटा एक्स, तो ये हो जाएगा इसका गुणनखंड एक्स बटा ए प्लस ए बटा एक्स गुना एक्स बटा ए प्लस ए बटा एक्स। तो इस तरह प्रश्न एम हल करेंगे।
प्रश्न एन, एक बटा एक्स स्क्वायर प्लस दो प्लस एक्स स्क्वायर, तो इसको हम लिख लेंगे एक बटा एक्स का whole square plus two into एक बटा x into x plus x square. तो a square plus two a b plus b square के रूप में इसको हम लिख लेंगे a square plus two a b plus b square. तो ए के जगह पे एक बटा एक्स है, बी के जगह पे एक्स है, तो a square plus two a b plus b square बराबर होता है ए ए प्लस बी यानी एक बटा एक्स प्लस एक्स का होल स्क्वायर। तो इसका उत्तर होगा होल स्क्वायर है यानी दो बार गुना कर देंगे इसको, तो एक बटा एक्स प्लस एक्स गुना एक बटा एक्स प्लस एक्स, तो ये हो जाएगा इसका उत्तर यानी गुणनखंड। प्रश्न ओ, ओ में है चार बटा एक्स स्क्वायर माइनस चार बटा तीन प्लस एक्स स्क्वायर बटा नौ। तो चार बटा एक्स स्क्वायर को हम लिख लेंगे, देखिए चार जो होता है दो का वर्ग, तो दो बटा एक्स का होल स्क्वायर लिख लेंगे क्योंकि दो का वर्ग चार होता है और एक्स स्क्वायर है तो एक्स पे भी वर्ग दे देंगे, माइनस माइनस का चिन्ह है तो टू इंटू ए, ए में है दो बटा एक्स, बी में है एक्स बटा तीन क्योंकि तीन का वर्ग नौ होता है, तो two into a into b plus x square बटा नौ को लिख सकते हैं एक्स बटा तीन का होल स्क्वायर। तो a square minus two a b plus b square बराबर होता है ए माइनस बी का होल स्क्वायर यानी ए, ए में है दो बटा एक्स, बी में है एक्स बटा तीन, तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर। तो इसका उत्तर हो गया, तो होल स्क्वायर है यानी इसको दो बार लिख लेंगे, दो बटा एक्स माइनस एक्स बटा तीन गुना दो बटा एक्स माइनस एक्स बटा तीन। तो इस तरह इसका गुणनखंड हो जाएगा दो बटा एक्स माइनस एक्स बटा तीन गुना दो बटा एक्स माइनस एक्स बटा तीन। पी, पी में है नौ बटा ए स्क्वायर माइनस चौबीस बटा ए बी प्लस सोलह बटा बी स्क्वायर। तो ये है प्रश्न। तो नौ बटा ए स्क्वायर को हम लिख लेंगे तीन बटा ए का होल स्क्वायर, क्योंकि तीन का वर्ग नौ होता है और ए का ए का वर्ग है, तो इस तरह लिख लेंगे तीन बटा ए का होल स्क्वायर माइनस, माइनस का चिन्ह है तो माइनस देंगे, टू इंटू ए, ए में है तीन बटा ए इंटू बी में है सोलह का वर्गमूल चार और बी का बी स्क्वायर का वर्गमूल बी, तो minus two into A into B, तो ए के जगह पे तीन ए और बी तीन बटा ए, ए के जगह पे है और बी के जगह पे है चार बटा बी। तो अब यहाँ पे प्लस का चिन्ह देंगे, सोलह का वर्गमूल चार, बी स्क्वायर बी स्क्वायर का वर्गमूल बी, तो इसका होल स्क्वायर कर देंगे। तो ए के जगह पे हो गया तीन बटा ए, बी के जगह पे चार बटा बी, तो A square minus two A B plus B square, तो इसको लिख लेंगे। तो A square minus two A B plus B square बराबर होता है A minus B, A minus B का होल स्क्वायर, ठीक है। तो होल स्क्वायर है यानी दो बार गुना हो रहा है, तो तीन बटा ए माइनस चार बटा बी, दो बार इसको गुना कर देंगे, तीन बटा ए माइनस चार बटा बी। तो इस तरह इसको हल करेंगे। क्यू, क्यू में है A square B square, A square B square plus two A B C D, A B C D plus C square D square. तो ए स्क्वायर बी स्क्वायर को लिख सकते हैं ए बी का whole square plus two into A B into C D, इसको लिख लेंगे टू ए बी, ए में है ए बी, अब बी बराबर है सी डी, ठीक है। अब सी स्क्वायर डी स्क्वायर को लिख लेंगे सी डी का होल स्क्वायर। तो देखिए ए के जगह पे ए बी है, बी के जगह पे सी डी है, तो A square plus two A B plus B square बराबर होता है ए प्लस बी यानी A B plus C D का होल स्क्वायर। तो होल स्क्वायर है यानी दो बार गुना हो रहा है, तो A B plus C D into A B plus C D, तो ये हो जाएगा इसका गुणनखंड।
आर चार A square B square minus चार A B C D plus C square D square. तो ये है प्रश्न। तो चार, तो चार को लिख सकते हैं दो का वर्ग, तो इसको लिख सकते हैं दो ए बी का होल स्क्वायर, क्योंकि ए स्क्वायर बी स्क्वायर है, और चार का वर्गमूल हो जाएगा दो, ठीक है। तो दो का वर्ग चार, ए का वर्ग ए, देखिए ए का वर्ग है और बी का वर्ग है, तो इस तरह लिख लेंगे दो ए बी का whole square minus two into A के जगह पे है टू ए बी, देखिए two A B into C square D square है, तो बी के जगह पे सी डी हो जाएगा। अब सी स्क्वायर डी स्क्वायर को लिख लेंगे सी डी का होल स्क्वायर, तो A square minus two A B plus B square, तो ए के जगह पे टू ए बी है, बी के जगह पे है सी डी, तो A square minus two A B plus B square बराबर होता है ए माइनस बी, तो two A B, two A B हो गया A minus C D, C D हो गया बी का whole square, two A B minus C D का होल स्क्वायर, तो इसको लिख लेंगे two A B minus C D into two A B minus C D. तो ये हो जाएगा इसका गुणनखंड। प्रश्न एस, एस में है नौ x square y square plus six यानी छः x y z plus z square, तो इसको हम लिख लेंगे नौ यानी तीन का वर्ग है, तो तीन एक्स वाई का होल स्क्वायर इसको लिख लेंगे नौ एक्स स्क्वायर बाई स्क्वायर को, क्योंकि तीन का वर्ग नौ और एक्स स्क्वायर बाई स्क्वायर को इस तरह लिख लेंगे, प्लस टू इंटू तीन x y into z square, यहाँ पे जेड लिख लेंगे, तो two into A into B plus B square, तो A square plus two A B plus B square बराबर क्या होता है ए प्लस बी यानी तीन एक्स वाई प्लस जेड का होल स्क्वायर, होल स्क्वायर है यानी दो बार गुना होगा, तो इसका उत्तर हो जाएगा तीन एक्स वाई प्लस जेड गुना तीन एक्स वाई प्लस जेड, तो ये हो जाएगा इसका गुणनखंड।
T, T में है पच्चीस यू स्क्वायर माइनस अस्सी यू भी प्लस चौंसठ भी स्क्वायर। तो पच्चीस यू स्क्वायर को हम लिख सकते हैं पच पचे पच्चीस होता है तो पाँच यू का whole square minus two into पाँच यू और चौंसठ यानी अठी अठी चौंसठ, तो आठ भी इसको लिख लेंगे, आठ भी का होल स्क्वायर प्लस आठ भी का होल स्क्वायर। तो ए के जगह पे है पाँच यू, बी के जगह पे है आठ भी, तो A square minus two A B plus B square बराबर होता है ए माइनस बी यानी पाँच यू माइनस आठ भी का होल स्क्वायर। तो होल स्क्वायर है यानी दो बार गुना हो रहा है, तो पाँच यू माइनस आठ भी इंटू पाँच यू माइनस आठ भी, तो ये हो जाएगा इसका गुणनखंड पाँच यू माइनस आठ भी गुना पाँच यू माइनस आठ भी।